किसी बहन ने सवाल पूछा है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, लेकिन कुरान में लिखा है कि दो साल तक Bache Ko Doodh पिलाना लाजिम है। देखिए मेरी बहन, कुरान में एक रिकमेंडेशन दी गई है कि आप बच्चे को अगर दूध पिलाएंगी दो साल तक, वो बच्चे के लिए सेहत के लिए बेहतर है और उसके मुस्तकबिल के लिए बेहतर है। लेकिन जहाँ तक एक औरत की तबीयत ठीक नहीं होती, लेकिन ये उन पर ज़बरदस्ती नहीं की गई कि आप बच्चे को ज़बरदस्ती दूध पिलाएं। लेकिन लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया गया कि एक इंसान के लिए बेहतर क्या है, जैसे अगर हम मार्केट में देखते हैं सिमिलाक मिलते हैं या इन्फामिल मिलते हैं, लेकिन लेबॉर्ट्री के हिसाब से इन्होंने सेम फार्मूले बनाए गए हैं, इन्होंने सेम फार्मूले बनाए हैं, लेकिन जो एक अल्लाह ताला ने एक माँ की छाती में दूध डाला है, वो एक लेबॉर्ट्री वाले या ये केमिकल्स मिल के वो चीज़ नहीं दे सकते जो एक अल्लाह ताला ने माँ की छाती में डाला हुआ है। अगर हम सूरत बकरा पढ़ते हैं, आयत नंबर दो सौ तैंतीस में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक औरत को दो साल की उम्र तक Bache Ko Doodh पिलाना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि जब बच्चा बड़ा होता है तो अगर माँ बच्चे को दूध सही नहीं पिलाती दो साल की उम्र तक, तो काफ़ी देखा गया है कि लोगों में बीमारियाँ पैदा होती हैं और लोगों की हेल्थ ख़राब होती है। और जहाँ तक एक औरत की सेहत का मसला है, एक औरत के लिए ज़बरदस्ती नहीं किया गया कि अपने बच्चे को दो साल की उम्र तक ही दूध पिलाएं, लेकिन अगर इस काबिल है कि एक माँ की सेहत ठीक है और उसको छाती में दूध आ रहा है, तो उनके लिए बेहतर है कि बच्चे को दो साल की उम्र तक दूध पिलाएं। ये बच्चे के लिए भी बेहतर है और माँ के लिए भी बेहतर है, क्योंकि ऐसे भी देखा गया है कि जो माएँ दूध नहीं पिलाती तो एक तो उनकी माँ की भी सेहत ख़राब होती है और बच्चे की भी सेहत ख़राब होती है। लेकिन माँ की तो टेम्प्रेरी ख़राब होती है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो एक बच्चे जब बड़ा होता है तो उसकी डेवलपमेंट में भी इस चीज़ में बहुत फ़र्क आता है।